आप में से काफी सारे ऐसे लोग हो सकते हैं जो माइक्रो Economics को बहुत टफ समझते हैं, लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, ऐसा ऐसा एक वे बताऊंगा, अगर आप अपनी माइक्रो Economics को इस तरीके से पढ़ लेते हो तो दोस्तों आप अपने एग्जाम में माइक्रो Economics को बहुत बढ़िया तरीके से स्कोर कर पाओगे। आज मैं आपको 20 दिनों में माइक्रो Economics को कैसे कवर करें वो स्ट्रेटेजी, BAAP Strategy बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना और एक एक बात को मेरी नोट करना। और हाँ, अगर आपको आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ये आपका चैनल है। और हाँ, आगे चल के बहुत सारे लेक्चर्स और आने वाले, बहुत सारे कंटेंट और आने वाला जो आपको आपके Economics की प्रिपरेशन में बहुत सपोर्ट करें। तो आज जो मैंने आपको माइक्रो Economics के चैप्टर्स बताए हैं, उन सभी चैप्टर्स को अगर आप 20 दिनों के अंदर कर लेते हो तो आप अपने एमए Economics एंट्रेंस में बढ़िया स्कोर करोगे और आप अपनी पसंदीदा यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन ले सकते हो। सो हाय एवरीवन, मैं हूं आपका Sameer bhaiya और आप सबका welcome है हमारे आपके प्यारे से चैनल सेमिकॉन पर। दोस्तों हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं आपकी माइक्रो Economics की BAAP Strategy के बारे में। हाँ, आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा BAAP Strategy। आप सोच रहे होंगे ये फालतू बकवास कर रहा है, ऐसे थोड़ी ना होता है, 20 दिन के अंदर कैसे हम माइक्रो Economics को पढ़ सकते हैं। नहीं दोस्तों, अगर आप एक सही डायरेक्शन के अंदर पढ़ते हो, एक सही मेंटोर के अंदर आप अगर स्टडी करते हो तो दोस्तों आप अपनी किसी भी सब्जेक्ट को एक लिमिटेड समय में पढ़ सकते हो। मैं आपको माइक्रो Economics का एक एक टॉपिक का नाम बताऊंगा और, और उसकी एक स्ट्रेटेजी भी बताऊंगा कि आपको किस किस तरीके से उसको फॉलो करना है। और अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो यहाँ पे मैं आपको कुछ वीडियोस भी सजेस्ट करूंगा, अपनी वीडियो जो मैंने आप लोगों के लिए माइक्रो Economics के लिए ऑलरेडी तैयार करी हुई है। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे आपके माइक्रो Economics के बारे में। उससे पहले दोस्तों आपको पता है कि आपका प्यारा सा चैनल सेमिकॉन पर मैं आपके लिए बहुत कुछ लेकर आता हूँ, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज वगैरह लेकर आता हूँ और आगे भी आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया कंटेंट मिलने वाला है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस चैनल को ग्रो करने में मेरी मदद करिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग अपनी आज की क्लास का डिस्कशन। दोस्तों माइक्रो Economics के अंदर आपके पास मेजरली चार टॉपिक्स होते हैं जिनकी हेडिंग कुछ इस प्रकार है: consumer theory, production theory, markets and general equilibrium. दोस्तों इन चार टॉपिक्स में से ही आपका पेपर बन के आता है, लेकिन इन चारों टॉपिक्स को आपको इंडिविजुअल लेवल पे अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको 20 दिन के अंदर इन चारों टॉपिक्स को पढ़ना है, तो आपके पास ऑन एन एवरेज कितनी एवरेज है, 5 दिन की एवरेज है एक टॉपिक को पढ़ने के लिए। सबसे पहले मैं बात करूंगा कंज्यूमर थ्योरी की। माइक्रो Economics का जो सबसे पहला टॉपिक है कंज्यूमर थ्योरी। कहने के लिए कंज्यूमर थ्योरी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन दोस्तों इस बहुत बड़े सब, सब्जेक्ट में से अगर आप लिमिटेड टॉपिक को पढ़ते हो, लिमिटेड टॉपिक्स को स्टडी करते हो, तो आप अपने एग्जाम में 5 दिन में, सिर्फ 5 दिन में कंज्यूमर थ्योरी को कवर कर सकते हो। कंज्यूमर थ्योरी में जो सबसे पहला टॉपिक आता है, प्लीज कॉपी में उस चीज टॉपिक को जरूर लिखिएगा। सबसे पहला टॉपिक आता है इलास्टिसिटी। दोस्तों इलास्टिसिटी से हर साल आपके एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन आता है। आप कोई सा भी पास्ट पेपर उठा के देख लो, इलास्टिसिटी में से आपको हमेशा क्वेश्चन आता है। तो कंज्यूमर थ्योरी में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है दैट इज इलास्टिसिटी। दूसरा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूटिलिटी मैक्सिमाइजेशन। दोस्तों आप लोगों को मैंने भी सिखाया है, मैंने भी बहुत सारी क्लासेस आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करी है। जिन क्लासेस को अगर आपने देखा हुआ नहीं है तो गाइज उन सारी वीडियोस का मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दूंगा। उनमें जो दूसरा टॉपिक आता है दैट इज यूटिलिटी मैक्सिमाइजेशन। दोस्तों मैंने इसके ऊपर भी काफी सारे डिस्कस कर रखा है। यूटिलिटी मैक्सिमाइजेशन का आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। उसके लिए, उसके लिए आपको मात्र तीन से चार वीडियोस देखनी है जो मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी पढ़ा रखी है। तीसरा हमारा टॉपिक है यहाँ पे प्राइस इफेक्ट। दोस्तों, दोस्तों प्राइस इफेक्ट का मतलब हो जाता है यदि किसी भी मार्केट में किसी भी कमोडिटी का प्राइस इंक्रीज होता है तो उसकी डिमांड कम किस प्रकार होती है, उसकी जो डिमांड कम होती है लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई होता है, तो वो लॉ ऑफ डिमांड स्प्लिट हो जाता है दो पार्ट में, एक होता है आपका सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और एक होता है आपका इनकम इफेक्ट। तो दोस्तों ये जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट या इनकम इफेक्ट है इसका कंबाइन कर दोगे तो इसे प्राइस इफेक्ट कहते हैं। ये दोस्तों दो प्रकार में, अ, जो है, अ, डिस्कस किया जाता है, एक यहाँ पे सलस्की इफेक्ट और एक यहाँ पे हिक्सन इफेक्ट। तो ये दोनों ही आपको स्टडी करना है, ये गारंटी है कि आपके एग्जाम में पक्का आएगा। ये तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था। चौथा और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंटरटेम्पोरल चॉइसेस। दोस्तों कंज्यूमर थ्योरी में हम लोग ये बात करते हैं कि कोई भी कंज्यूमर या कोई भी आदमी कम से कम दो पीरियड जरूर सर्वाइव करता है, टुडे एंड टुमारो, आज और कल। तो दोस्तों हमारी जो कंजम्पशन होती है दो पीरियड में लाई करती है, टुडेज कंजम्पशन, टुमारोज कंजम्पशन। ये हमारा इंटरटेम्पोरल चॉइसेस है। दोस्तों ये टॉपिक भी मैंने अपनी वीडियोस के अंदर कवर कर रखा है। यदि आपने इन टॉपिक्स को नहीं पढ़ा और आप पढ़ना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उन सारी वीडियोस का लिंक शेयर कर दूंगा जहां पे मेरे ये टॉपिक कवर्ड है। अब उसी के साथ दोस्तों हमारा दूसरा जो टॉपिक आता है उसका नाम है प्रोडक्शन थ्योरी। दोस्तों प्रोडक्शन थ्योरी के अंदर आपको मात्र तीन टॉपिक्स पे फोकस करना है और आप उन तीन टॉपिक्स को पढ़ने के बाद आप अपने एग्जाम में बहुत बढ़िया स्कोर कर पाओगे। दोस्तों प्रोडक्शन थ्योरी के अंदर सबसे पहला पार्ट आ जाता है production concept, short run and long run, जिसमें हम लोग बात करते हैं कि हमारी इकोनॉमी में किस प्रकार लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन होता है। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का मतलब हो जाता है कि अगर आपके पास कोई इनपुट है और आप उस इनपुट को इस्तेमाल कर रहे हो तो उस इनपुट को इस्तेमाल करने से आपकी इकोनॉमी में या आपकी फर्म में जो आउटपुट है वो किस प्रकार बदल रहा है। तो, तो, तो दोस्तों ये हमारा दूसरा, अ, दूसरे टॉपिक प्रोडक्शन थ्योरी का फर्स्ट पार्ट है जो आपको स्टडी करना है। उसी प्रकार यहाँ पे दूसरा हमारा यहाँ पे पार्ट आ जाता है कॉस्ट थ्योरी। दोस्तों कॉस्ट थ्योरी का मतलब हो जाता है कॉस्ट मिनिमाइजेशन। ध्यान रखना, कॉस्ट मिनिमाइजेशन का मीनिंग ये हो जाता है कि यदि आप, यदि आप अपनी फर्म के, अपनी फर्म में ये चाहते हो कि आपका प्रॉफिट मैक्सिमम हो, तो प्रॉफिट मैक्सिमम करने के लिए आपको कॉस्ट मिनिमाइज करनी होती है गिवन द गिवन द आउटपुट, यानी जो आउटपुट आप बना रहे हो उतना ही आउटपुट बनेगा, लेकिन अब आप अपनी कॉस्ट को मिनिमाइज करोगे, जिसमें आप लेबर कॉस्ट और कैपिटल कॉस्ट इनकी कॉस्ट को मिनिमाइज कर सकते हो। इसका मतलब ये है अगर आप कुछ आउटपुट प्रोड्यूस करना चाहते हो तो आप उन लेबर्स को हायर करोगे जो कम पैसों में उतना ही काम कर दे एफिशिएंसी के साथ, और उस एरिया को रेंट करोगे जो जो सस्ता मिले। यानी अगर आपको कुछ प्रोडक्शन प्रोसेस करना है तो आप कनॉट प्लेस में जाके फैक्ट्री नहीं खोलोगे, आप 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 इंडस्ट्रियल एरिया में जाके फैक्ट्री खोलोगे। तो दोस्तों ये दूसरा टॉपिक था हमारा जो है कॉस्ट थ्योरी। थर्ड है हमारा प्रोडक्शन के अंदर profit theory. Profit theory is very important concept, क्योंकि यहाँ पे रेवेन्यू वाला टॉपिक ऐड हो जाता है। प्रॉफिट का मतलब हो जाता है कि आपको कोई भी अगर इकोनॉमी में बिजनेस को रन करना है तो आपका जो एंटायर बिजनेस होता है तो वो दोस्तों प्रॉफिट पे डिपेंड करता है। मैंने ये भी लेक्चर्स आप लोगों के लिए प्रोवाइड करे हुए हैं। तो, तो, तो गाइस ये मेरा तो गाइस ये मेरा प्रोडक्शन थ्योरी के तीन टॉपिक्स थे जिनको आपको बहुत बढ़िया तरीके से तैयार करने हैं। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ मार्केट्स की। दोस्तों मार्केट्स के अंदर हमारे पास चार मेजर मार्केट्स होती हैं, जिसमें सबसे पहली मार्केट होती है परफेक्ट कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन के अंदर आपको एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे पढ़नी है, सप्लाई कर्व या सप्लाई फंक्शन। ध्यान रखना सप्लाई कर्व या सप्लाई फंक्शन सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन के अंदर ही निकलता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा थर्ड टॉपिक के अंदर जो है थर्ड टॉपिक है हमारा यहाँ पे, थर्ड टॉपिक में सबसे पहला पार्ट है परफेक्ट कंपटीशन, परफेक्ट कंपटीशन। उसके बाद जो हमारी सेकंड मार्केट आ जाती है दैट इज मोनोपोली। मोनोपोली इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि कभी-कभी यहाँ से थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ जाता है। थ्योरी क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट रहता है यहाँ पे नेचुरल मोनोपोली। दोस्तों नेचुरल मोनोपोली में काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे हमारा इंडिया में जो इलेक्ट्रिसिटी है वहां पे नेचुरल मोनोपोली लगता है, वाटर सप्लाई है वहां पे नेचुरल मोनोपोली लगता है, यानी गवर्नमेंट की जहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है, रेलवेज है वहां पे नेचुरल मोनोपोली लगता है। कभी-कभी मोनोपोली के अंदर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, कभी-कभी मोनोपोली में यूनिफॉर्म प्राइसिंग डिस्ट्रीब्यूशन के भी आ जाते हैं, नॉन यूनिफॉर्म प्राइसिंग के भी क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट हमारा आ जाता है ओलिगोपोली मार्केट। ओलिगोपोली मार्केट हमारी थर्ड मार्केट होती है, जिसमें आप दोस्तों तीन प्रकार के ओलिगोपोलिस्ट के बारे में बात करते हैं, कॉर्नॉट ओलिगोपोलिस्ट, बर्ट्रैंड एंड स्टकलबर्ग। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यदि आप इनको अच्छे से पढ़ रहे हो तो ध्यान रखना आपको इन तीनों में डिफरेंस भी समझ में आ जाएगा। फोर्थ मार्केट है हमारे पास यहाँ पे मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। दोस्तों monopolistic competition again very important है, लेकिन ये बहुत छोटी सा है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, तो आपका इसमें मुश्किल से एक डेढ़ घंटा लगेगा, आप उसको रिवाइज अच्छे से कर लोगे।
उसके बाद जो आपका चौथा और लास्ट टॉपिक है दैट इज जनरल इक्विलिब्रियम। दोस्तों जनरल इक्विलिब्रियम बहुत ही बढ़िया टॉपिक है। यहाँ से जो भी क्वेश्चन आएगा वो आपका एक्सचेंज से रिलेटेड होगा, कुछ वेलफेयर से रिलेटेड होगा, कुछ यहाँ पे मार्केट फेलियर्स भी आएंगे इसी के अंदर ही, जहाँ पे आप थोड़ा सा पब्लिक गुड्स के बारे में बात करोगे, थोड़ा सा एक्सटर्नलिटीज के बारे में बात करोगे, तो छोटे छोटे टॉपिक्स है जिसमें आप इनको कवर कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको चार टॉपिक्स बताए हैं, that is consumer theory, production theory, markets और जनरल इक्विलिब्रियम। तो दोस्तों ये जो चार टॉपिक्स है अगर आप इनको बढ़िया तरीके से पढ़ लेते हो तो आपके एग्जाम में बढ़िया मार्क्स आएंगे। और ध्यान रखना शेड्यूल आपको को रखना है मात्र 20 दिनों का। 20 दिन के अंदर आपको चार टॉपिक्स कवर करने, यानी आपको हर टॉपिक को सिर्फ 5 दिन देने हैं। वीडियो पसंद आए, कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें।